हेलो फ्रेंस विल्कम टू माई चनेल तो प्रेंस आज मैं आई हूँ ताज मेहल तो मेरे लाइफ में मैं आज फास्ट टाइम ही आई हूँ ताज मेहल और यह तो आप तभी को पता होगा कि आगड़ा में है तो हम लोग मतुरा बिंदवन घूम लिया और इसके बाद हम लोग ताज मेहल घूमने के लिए आगड़ा पड़ तो हम लोगों ने दो दिन में सब घूम लिया मतुरा विंदवन और आगड़ा तो यहां पड़ है टिकेट काउंटर जो के ताज मेहल के पास ही है यहां पर दो तरह के टिकेट मिलते हैं एक है पचास रुपए और एक है दूसुपचास रुपए दूसुपचास रुपए में आप तो रहा ताज मेहल के उपर मतलब घूम सकते हो और पचास रुपए वारी टिकेट में आप नीचे नीचे घूम सकते हो तो दो तरह के टि आप लोगों को तो फिर मुझे जब इस इदर से बाहर में निकली तब मुझे दीक रहा है थोड़ा-थोड़ा ताजमेहन तो मुझे बहुत ही ज़्यादा कुशी लगी आप सभी को पता होगा कि शहाजान ने अपनी वाइफ ममताज के लिए बनाया था ताजमेहन तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा भीर है आप लोग देख रखते हैं और पुड़ा हॉइट कलर का है इतना अच्छा लग रहा है इतना कुपकुदत लग रहा है मैंने तस्वीरों में बहुत बात देखा है मूबीस में वगेरा बहुत मतलब देखा है बट आज हाश्टें केसा होता है तो मुझे बहुत ही ज्यादा कुशी लग रही है तो बहुत दूर पढ़ रहा है पैदल जाड़ी और इंपर इतनी ज्यादा धूप है मैं आप लोग बता नहीं सकती कि दूप में चल चल के फेज़ पुरा काला हो गया है मतलब चेहरा समझ में नहीं आ रहा है इतना ज्यादा काला हो गया चेहरा धूप में जलके चेहरा तो यह पर अभी हम लोग जा रहे है मुझे लग रहा है इदर पानी में लाइटिंग का कुछ सिस्टेम होगा जो के रात में होगा अभी तो दिन में कुछ दिखनी रहा है मुझे चारोद और मतलब लोग फोटो ही खीच रहे हैं तो मैंने त्रचा में और मेरे अद्वेर हम दोनों का भी इतना पेहित आप लोग को दिखा लेती हूँ कि कितना काला हुए दूप में चल चल के हम लोग देखिए दो दीन ते पुरा गूमी रहे है पहले दिन मतुरा में उ फलकती है का जैसे जैसे हम लोग चल रहे हैं वैसे-वैसे हमें बहुत ही खुषी लग रहें दी के हम पास आरे ताज मेहल के किया हम सामने से देखेंगे चू के देख सकते के कैसा है और ताज मेल के पीछे ही है जमना नदी तुम्हें आप लोगों को दिखाऊंगे आप पूरा वीडियो लाज तक देखना अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना आप लोग तच में ममताच की भी क्या किसमती के शाजान ने उनके लिए ताज मेल बना दिया वह भी इतनी सुंदर के ऐसा दूसरा है ही नहीं तो अभी आप लोगों ने जम्रा नदी देख लिया फिर हम लोगों ने ताज मेल घूम लिया और भूब भी बहुत ज़्यादा लग रही है तो सोचा अभी हम लोग इधर से अभी चलते हैं बाहर जाके कुछ खाते पिते हैं क्यूंकि हालत पुरा खड़ाब हो गया तो फिर ठीक है गाइस फिर मिलते हैं ने ब्लोग के साथ आज के लिए इतना ही हो कि